Hello friends, computer science Gurukul channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Basics of operating system short course का आज लेक्चर नंबर नाइन है, जो कि है आपका टाइप्स ऑफ ओएस, और इसमें आज हम लोग जानेंगे time sharing operating system के बारे में। तो चलिए आइए आज का जो कंटेंट है लेक्चर का वो देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ operating system, यानी कितने तरह के operating system आपके होते हैं। उसके बाद फिर बात करेंगे हम लोग time sharing operating system के बारे में, क्योंकि ये जो पूरा लेक्चर है हमारा time sharing operating system को लेकर के फोकस्ड है। उसके बाद कुछ हम बात करेंगे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज को लेकर, जो कि आपके टाइम शेयरिंग सिस्टम में देखने को मिलता है। तो अगर आपको time sharing operating system के बारे में जानना है तो आप इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक ध्यान से देख सकते हैं। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल computer science gurukul को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE बटन को प्रेस करके SCRIBE कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को आप प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपका ऑन हो जाए और जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूं तो उसकी जानकारी, उसका नोटिफिकेशन इंस्टेंटली आपको आपके डिवाइस पे अवेलेबल हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहली चीज़ टाइप ऑफ ओएस। मैंने आपको बताया था प्रीवियस लेक्चर में कि डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनैलिटी और फीचर के हिसाब से operating system को कैटेगराइज किया गया है और डिफरेंट डिफरेंट नाम उसको जो है दिए गए हैं। सबसे पहला मैंने बताया था आपको बैच operating system, इसके बारे में जो है प्रीवियस लेक्चर में मैंने डिस्क्राइब किया है। अगर आपको बैच operating system के बारे में जानना है तो आप प्रीवियस लेक्चर को जो है देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका time sharing operating system, जो कि आज के लेक्चर का कंटेंट है। आज हम लोग पूरा focus time sharing operating system के बारे में करेंगे। उसके बाद फिर है आपका distributed operating system, network operating system and real operating system. इन तीन operating system के बारे में हम लोग आने वाले लेक्चर में देखेंगे कि क्या होता है आपका डिस्ट्रीब्यूटेड operating system, क्या होता है नेटवर्क operating system और क्या होता है आपका रियल टाइम operating system. तो चलिए आइए देख लेते हैं कि operating system क्या होता है। यानी इन जनरल प्रोग्राम की यहाँ पे बात आती है। इन जनरल जब आप प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराते हो आप अपने प्रोसेस पे, प्रोसेसर पे, तो वो प्रोसेस का प्रोसेसर पे तो वो आपका प्रोसेस कहलाता है। तो चलिए आइए देखते हैं कि नॉर्मली क्या होता है जब आप प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कराते हो। When a program start executing on the CPU that occupy the CPU till end. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप प्रोग्राम एग्जीक्यूट करोगे अपना कोई भी प्रोग्राम, तो जनरली क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है कि वो प्रोग्राम जो है CPU पे एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हो जाएगा और तब तक वो CPU पे एग्जीक्यूट होता रहेगा जब तक कि वो अंत ना हो जाए, यानी उस उसका एग्जीक्यूशन ख़त्म ना हो जाए। ये तो एक बात हो गई। लेकिन time sharing operating system आपको फैसिलिटी यहीं पे प्रोवाइड कराता है। वो क्या करता है, sharing of processor time among multiple process. अभी पहले आपको बताया जनरली होता क्या है कि एक प्रोसेस होगा और वो पहले एग्जीक्यूट होगा, वो ख़त्म होगा, तब दूसरा एक प्रोसेसर जो है आपका एग्जीक्यूट होगा। जब आपका दूसरा वाला ख़त्म हो जाएगा प्रोसेस, तब आपका तीसरा वाला जो है एग्जीक्यूट होगा प्रोसेस पे, यानी इस तरह से वन बाय वन एग्जीक्यूट होंगे। लेकिन time sharing operating system आपका क्या करता है कि अगर आपके पास करंटली तीन प्रोसेस हैं, उन तीनों को एग्जीक्यूट होना है, तो वो क्या करेगा, प्रोसेसर टाइम जो है उन तीनों के बीच में क्या कर देगा, शेयर कर देगा। अब आपको ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि शेयर कैसे करेगा, तो शेयर करने के क्राइटेरिया होते हैं, वो हम डिटेल्ड में देखेंगे बाद में जब हम प्रोसेसर प्रोसेस शेड्यूलिंग की बात करेंगे। लेकिन आपको बस यहाँ पे इतना जानना है कि वो प्रोसेस जो दो तीन प्रोसेस है उनमें प्रोसेसर का टाइम क्या हो जाएगा, शेयर हो जाएगा। तो इसी को बोला जाता है time sharing operating system. मतलब जो प्रोसेसर का टाइम है वो क्या हो जाता है, शेयर हो जाता है। और ये फैसिलिटी कौन प्रोवाइड कराता है, आपका operating system. तो जो operating system इस तरह की फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है वो आपका time sharing operating system की कैटेगरी में आपका आ जाएगा। अब आपके दिमाग में ये बात चल रही होगी कि जब हम एक प्रोसेस को चला रहे हैं प्रोसेसर पे और दूसरा वाला प्रोसेस जब हम चलाएंगे तो क्या होगा कि दोनों के बीच में डिफरेंस आपको नज़र आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। होता क्या है कि स्विचिंग, यानी जो प्रोसेसर पे प्रोसेस की स्विचिंग है, यानी प्रोग्राम की स्विचिंग है, इतनी फास्ट होती है कि आपको पता भी नहीं चलता कि ये प्रोसेस वन बाय वन चल रहे हैं या फिर एक साथ जो है चल रहे हैं। फॉर एग्जांपल सपोज़ कीजिए कि आप अपने लैपटॉप पे दो मीडिया प्लेयर ओपन किया, आपने एक वीएलसी ओपन किया हुआ है, आप वीएलसी में कुछ देख रहे हो और दूसरे में आप क्या कर रहे हो, गाना चल रहा है। तो दोनों क्या हो, दोनों प्रोसेस तो एक साथ चल रहे हैं, आपको लग रहा है कि दोनों चल रहे हैं, लेकिन इंटरनली क्या हो रहा है कि ए वन बाई वन वो चल रहे होते हैं प्रोसेस पे, प्रोसेसर पे, बट वो इतना तेज़ी से उनकी स्विचिंग हो रही होती है कि हमें जो है पता नहीं चल पाता, यानी ह्यूमन आई से ये इतना तेज़ी से चलता है कि हम ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं कि उनकी स्विचिंग हो रही है और हमें लगता है कि वो कंटिन्यूअस आपका चल रहा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि time sharing operating system का जो मेन मकसद है, यानी मेन जो ऑब्जेक्टिव है, वो है आपका रिस्पॉन्स टाइम को मैक्सिमाइज करना। रिस्पॉन्स टाइम आपका क्या होता है कि सपोज़ करो कि आपने कोई प्रोसेस रन कराया और वो जितना जल्दी रन करना स्टार्ट कर दे और आपको आउटपुट देना, यानी आपको रिस्पॉन्स देना स्टार्ट कर दे, उतना अच्छा है। तो time sharing operating system में क्या होता है, रिस्पॉन्स टाइम आपका मैक्सिमाइज हो जाता है। इन द सेंस पहले क्या होता था कि एक प्रोसेस एग्जीक्यूट कर रहा है CPU पे, अगर आपने दूसरा प्रोसेस रन करा दिया तो वो आपका नहीं रन करेगा। क्यों? क्योंकि पहला वाला ख़त्म होगा रन करके तभी तो दूसरा वाला उस पर रन करेगा। ये पहले होता था, यानी सिंपल operating system में। लेकिन टाइम शेयरिंग में ऐसा नहीं है, पहला वाला रन कर रहा है, उसको शेड्यूलिंग करनी है, जैसे ही थोड़ा मौका मिलेगा वो तुरंत दूसरे वाले प्रोसेस को भी उस पर रन करा देगा। तो यानी आपको रिस्पांस तुरंत मिल जाएगा और वो वन बाई वन जो है चलते रहेंगे प्रोसेसर पर और आपको लगेगा कि दोनों एक साथ जो है आपके रन कर रहे हैं, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है, वो वन बाई वन आपके रन करते रहते हैं। तो चलिए आइए देख लेते हैं कुछ कि एडवांटेज क्या है टाइम शेयरिंग के Operating System के? तो सबसे पहला तो क्विक रिस्पॉन्स, क्योंकि क्विक रिस्पॉन्स इससे जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर नॉर्मली वन बाई वन चलेंगे तो आपको जल्दी से रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा अगर एक प्रोसेस पहले से रन कर रहा है तो, और अगर time sharing operating system है तो आपको रिस्पॉन्स जल्दी से मिल जाएगा। Reduce CPU idle time, इसका मतलब ये हुआ कि CPU का idle टाइम रिड्यूस होता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि सपोज़ कीजिए कि एक प्रोसेस आपका क्या कर रहा है, रन कर रहा है CPU पे, और उसको अब इनपुट लेना है, तो वो क्या करेगा, प्रोसेसर पे एग्जीक्यूट नहीं होगा, वो इनपुट लेने में बिजी हो जाएगा और इस बीच क्या होगा, CPU आपका आइडल बैठा रहेगा। लेकिन अगर वहाँ पे time sharing operating system है तो वो क्या करेगा कि जब देखेगा कि ये CPU को यूज़ नहीं कर रहा है ये प्रोसेस, तो उस दौरान वो दूसरे प्रोसेस को उस पर क्या करा देगा, रन करा देगा। तो इस तरह से क्या हुआ, CPU खाली नहीं बैठेगा, हमेशा बिजी रहेगा अगर उसके पास क्यू में प्रोसेस है एग्जीक्यूट कराने के लिए। तो चलिए आइए अब इसके जो है कुछ डिसएडवांटेज भी देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ security of program and data, थोड़ा सा सिक्योरिटी सस्पेक्शन होता है। क्यों? क्योंकि आप बहुत तेज़ी से जो है CPU पे आप जो है डेटा को एग्जीक्यूट करा रहे होते हैं, यानी स्विच कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा है प्रॉब्लम ऑफ डेटा ट्रांसमिशन, यानी डेटा कम्युनिकेशन में थोड़ा सा आपका प्रॉब्लम हो सकता है। रिलायबिलिटी में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है आपकी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जो ये प्रोसेस आपका जो शेड्यूलिंग है ये पूरी तरह से रिलायबल आपका नहीं होता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में आपका रिलायबल होता है। ये कुछ सस्पेक्टेड एरिया है, डिसएडवांटेज है time sharing operating system के। और मैं आपको एक बात बता दूं फाइनली कि आजकल के टाइम पे जो भी Operating System होते हैं वो टाइम शेयरिंग की फीचर्स उसमें आपके ज़रूर होते हैं। और एक बात और आपको यहाँ से नोट कर लेनी चाहिए कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई Operating System एक कैटेगरी में डिवाइड हो गया तो डिवाइड हो गया, टाइम शेयरिंग है तो टाइम शेयरिंग ही रहेगा, रियल टाइम है तो रियल टाइम में होगा, ऐसा नहीं है। वो Operating System की कैटेगरीज है, एक Operating System के दो कैटेगरी के फीचर्स उसमें आपके जो है कंबाइन हो सकते हैं। ये सारा कुछ डिपेंड करता है आपके इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर कि आप Operating System को किस तरह से इम्प्लीमेंट कर रहे हो और कौन-कौन से कैटेगरी के Operating System के फीचर्स उसमें आप डाल रहे हो। तो होप आपको समझ में आया होगा कि Operating System कितने तरह का होता है और time sharing operating system का मतलब क्या होता है, एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, डाउट हो तो कमेंट कीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE बटन को प्रेस करके SCRIBE भी कर लीजिए। Thank you for the watching.